नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ V M O U Kota defaulter student के लिए वीडियो लेके आया हूँ। तो दोस्तों, इससे पहले बता दूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो वीडियो के नीचे लाल कलर का बटन दिख जाएगा, उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास के बेल आइकन को दबा दे, क्योंकि दोस्तों VMOU कोटा से जुड़ी हर अपडेट आपको मिलेगी इस चैनल पर। तो दोस्तों, बिना वक्त कमाए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, आपको सिंपली VMOU की ऑफिशियल साइट पे आ जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे की साइड अपन चलते हैं तो यहाँ पर आपके सामने दिखाई दे रहा होगा, देख सकते हो आप defaulter back examination form जून 2020 ये लिखा हुआ है। अपन को सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया तो ये यहाँ पर एक नया पेज ओपन हो गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर सिंपली लिखा आ रहा है टर्म एंड कंडीशन, जो ज़्यादातर एग्जाम में मतलब VMOU की जो टर्म एंड कंडीशन है वो सेम ही ज़्यादातर रहती है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर अपने पास में फॉर्म के बारे में दिया गया है। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि सत्रांग सैद्धांतिक प्रोजेक्ट परीक्षा जून 2020 हेतु डिफॉल्ट फॉर्म, अपन को डिफॉल्ट भरना है। इसके अंदर ओनली सिर्फ प्रायोगिक प्रैक्टिकल के लिए भरना है, तो यहाँ से आप कर सकते हो, और बाकी ये एक्स्ट्रा बीएड वगैरह के लिए है। तो अपन को सिंपली करना क्या है, अप्लाई करना है, ठीक है। अगर आपने फॉर्म भर रखा है, प्रिंट लेना है तो, तो यहाँ पर प्रिंट फॉर्म पर क्लिक करके ले सकते हो, लेकिन अपन को तो अभी क्या करना है, अभी तक तो अपन को अप्लाई करना। तो यहाँ पर अपन सिंपली क्लिक करके अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। तो अपने सामने देख सकते हो आप यहाँ पर वापस ओपन हो गए और यहाँ पर फॉर्म के महत्वपूर्ण निर्देश दिए हुए हैं, तो अपन इनको पढ़ लेते हैं, क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है और इन्होंने काफ़ी लॉकडाउन से संबंधित भी यहाँ पर निर्देश दिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पर क्या है, जून 2020 सैद्धांतिक परीक्षा हेतु डिफॉल्टर परीक्षा फॉर्म आवेदन करने संबंधी महत्वपूर्ण निर्देश। दिसंबर 2019 सत्रांत परीक्षा में पंजीकृत समस्त विद्यार्थी इस परीक्षा के परिणाम जारी होने के बाद ही सैद्धांतिक परीक्षा हेतु डिफॉल्टर फॉर्म भर सकेंगे। दिसंबर 2019 सत्रांत परीक्षा के परिणाम जारी किए जा रहे हैं, अतः विद्यार्थी विश्वविद्यालय की वेबसाइट नियमित देखते रहे। दोस्तों, यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो जितना दिसंबर 2019 में एग्जाम दिया है, ठीक है, और उनका अभी तक रिजल्ट नहीं आया है, तो वो आ जाएगा और जब आएगा तब आपको 15 दिन का टाइम मिल जाएगा और आप उस टाइम भर सकते हो, ठीक है। इसके बाद में दूसरा है, जो विद्यार्थी सत्रांत परीक्षा दिसंबर 2019 हेतु पंजीकृत नहीं है, वे सैद्धांतिक परीक्षा हेतु अपना डिफॉल्ट फॉर्म ऑनलाइन भर सकते हैं। ये क्या है कि जो पहले इन्होंने एग्जाम नहीं दिया है और उनका मतलब दिया होता तो अभी तक रिजल्ट उसका आया नहीं है, और जिन्होंने नहीं दिया और वो भरना चाहते हैं तो वो भर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में जून 2020 प्रायोगिक परीक्षा हेतु डिफॉल्टर विद्यार्थी द्वारा परीक्षा फॉर्म आवेदन करने संबंधी महत्वपूर्ण दिशा निर्देश। पहला क्या है? BSc BSc lateral, BSc additional कार्यक्रम के पाठ्यक्रमों की जून 2020 परीक्षा के लिए प्रायोगिक डिफॉल्टर परीक्षा फॉर्म विद्यार्थियों को ऑनलाइन फॉर्म संबंधी केंद्र क्षेत्रीय केंद्र पर जमा करना होगा। ठीक है, क्या बोला है कि आपको फॉर्म भरने के बाद में इसको ऑफलाइन आपके जो भी क्षेत्रीय केंद्र है वहाँ पर जमा कराना होगा। लेकिन यहाँ पर देखो आगे क्या दिया हुआ है, कोरोना वायरस संक्रमण की समस्या को ध्यान में रखते हुए ऐसे ऑफलाइन आवेदन प्रस्तुत करने की तिथि की सूचना बाद में दी जाएगी। मतलब कि अभी तक लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन खत्म होने के बाद में ये लास्ट डेट जारी करेंगे, अभी तक इन्होंने कोई डेट जारी नहीं की है। इसके बाद में आप देख सकते हो कि अन्य सभी कार्यक्रम के पाठ्यक्रमों की जून 2020 परीक्षा के लिए डिफॉल्टर परीक्षा फॉर्म पूर्व की भांति केवल ऑनलाइन, देखो यहाँ पर सिर्फ बीए, बीएससी, बीएससी लेटर और बीएससी एडिशनल के लिए ही दिया हुआ है कि ऑफलाइन जमा होगा, ठीक है ना, बाकी वालों के लिए नहीं है, तो आप इसको ऑनलाइन ही भरे, ठीक है। और बाकी क्या है, विद्यार्थी कोरोना वायरस संक्रमण को रोकने हेतु सरकार द्वारा जारी लॉकडाउन संबंधी अन्य निर्देशों का पालन करते हुए 31 मई 2000 तक लॉक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे, ठीक है। अब इसके बाद में नोट दिया हुआ है क्या है कि दिसंबर 2019 सत्र परीक्षा में पंजीकृत समस्त विद्यार्थी इस परीक्षा के परिणाम जारी होने के बाद ही प्रायोगिक फॉर्म भर सकेंगे। मतलब यही है कि जिन्होंने पहले एग्जाम दिया उनका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है, तो आप बस चेक करते रहो। और इसके बाद में प्रायोगिक डिफॉल्ट परीक्षा फॉर्म, प्रायोगिक शिविर समय सारणी, प्रायोगिक परीक्षा इत्यादि के संबंध में विस्तृत सूचना, किसी भी प्रकार की नई संशोधन सूचना की जानकारी के लिए विद्यार्थी, तो यहाँ पर देखो जो भी आपके डिफॉल्ट परीक्षा फॉर्म है इनमें जो भी चेंजिंग है, ठीक है ना, उसकी जानकारी आपको इसी साइड, ये जो साइट दी हुई है यहाँ पर मिल जाएगी। तो आपको सिंपली इन इन पर ध्यान रखना है, एनी टाइम अपडेट इन पे मिलता रहेगा। अब उक्त व्यवस्था में आवश्यकता अनुसार कोई भी परिवर्तन करने का अधिकार विश्वविद्यालय के पास सुरक्षित रहेगा। दोस्तों क्या है कि लॉकडाउन की वजह से आगे पीछे भी करना पड़ सकता है, ठीक है ना, लेकिन दोस्तों ये नहीं है कि भाई करेंगे ही, तो आपके पास में अभी टाइम है, जिनको भरना है अभी फॉर्म आप भर सकते हो घर पे बैठे बैठे, ठीक है। और उसके बाद में देखो ऐसे डिफॉल्टर विद्यार्थी जो जून 2020 सत्रांत परीक्षा में केवल प्रोजेक्ट और सैद्धांतिक परीक्षा में सम्मिलित होना चाहते हैं, वे उक्त दोनों परीक्षा के एक साथ ही, देखो दोस्तों दोनों परीक्षा में यानी प्रोजेक्ट और सैद्धांतिक, ठीक है ना, दोनों के अंदर आपको होना है तो दोनों का फॉर्म एक साथ में भरना पड़ेगा, ठीक, अलग से नहीं ऑप्शन मिलेगा। अगर आपने दोनों का भरना था और आपने एक का भर दिया और एक छोड़ दिया तो आपको छः महीने बाद में दूसरा एग्जाम में भरना पड़ेगा, मतलब छः महीने आपके खराब हो जाएंगे। तो आपको करना है क्या, जब भी फॉर्म भरना है, अगर आपको दोनों ही देने हैं तो एक साथ में दोनों फॉर्म भरने हैं, ठीक है। इसके बाद में ऐसे डिफॉल्टर विद्यार्थी जो जून 2020 सत्र परीक्षा में प्रायोगिक प्रोजेक्ट और सैद्धांतिक या प्रायोगिक एवं सैद्धांतिक परीक्षा में सम्मिलित होना चाहते हैं, वे उक्त तीनों परीक्षाओं के लिए सिर्फ़ एक ही साथ आवेदन करें। मतलब तीनों परीक्षाओं के लिए ऐसा ही है आपको तो आपको एक साथ में करना है। मतलब अलग से आपको फॉर्म भरने की अनुमति नहीं है। ऐसा नहीं कि आप एक एक में प्रोजेक्ट का कर दिया, एक में प्रायोगिक कर दिया, एक में सैद्धांतिक कर दिया, नहीं, आपको ऑप्शन ही नहीं मिलेगा। ठीक है दोस्तों तो और इसके बाद में यहाँ पर अगर आपको लॉगिन करना है तो यहाँ पर स्कॉलर नंबर डाल के आप सबमिट करोगे तो आप उसके बाद में फॉर्म भर पाओगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको काफ़ी अच्छी लगी है। दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो दोस्तों वीडियो को करें लाइक, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे लाल कलर का दोस्तों बटन दिख जाएगा, उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों VMOU से जुड़ी हर अपडेट आपको मिलेगी आप ही के इस चैनल पर। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।